व्हील में टच नहीं कर रहा है। और हम आपको इस साइड का भी दिखाते हैं, तो इस साइड का भी देखिए व्हील में टच नहीं कर रहा है। जब हम brake को प्रेस भी कर रहे हैं तो फिर भी देखिए व्हील में टच नहीं कर रहा है। देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अगर आपका साइकिल का caliper पंजा में इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो इसे ठीक कैसे करना है गाइस। ये देखिए पावर पंजा देखिए गाइस, एक साइड का काम कर रहा है, दूसरा साइड का नहीं कर रहा है। तो सारा खेला गाइस पावर पंजा का ये स्प्रिंग में रहता है गाइस। इससे पहले हम आप लोग को एक चीज़ और बताना चाहेंगे गाइस, तो चलिए आप लोग को बताते हैं कैसे ठीक करना है और किस तरह से होगा। बहुत ही ईजी है, आसान है, आप अपने घर में ही कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, हम अच्छे से बताने वाले हैं। सो गाइस सबसे पहले हम आप लोग को फ्रंट brake दिखाते हैं गाइस, power brake. जैसा कि आप ये power brake देख पा रहे हैं गाइस, जिसे Vbrake भी बोलते हैं। तो ये जैसा कि आप पंजा देख पा रहे हैं गाइस, ठीक है, दोनों साइड का पावर पंजा, तो देखिए सही से वर्क कर रहा है गाइस, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और एक हमारे पास साइकिल है गाइस, तो ये भी पावर पंजा हम आप लोग को दिखाते हैं ये साइकिल का। जैसा कि ये पावर पंजा भी आप देख पा रहे हैं गाइस, तो कोई भी प्रॉब्लम इसमें भी नहीं है गाइस। इसमें देखिए दोनों ही पावर पंजा एकदम सही से वर्क कर रहा है गाइस। हालांकि ये पावर पंजा थोड़ा ज़्यादा काम कर रहा है, ये थोड़ा सा कम काम कर रहा है। तो इसके रिलेटेड में बहुत सारे ऐसे हमारे डियर सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, जो कि कमेंट किए थे कि राजू भाई आप हमें बताइए, जब हम अपना power brake को यूज़ करते हैं तो power brake जब हम यूज़ करते हैं तो हमारा जो होता है कि एक साइड का brake काम करता है, दूसरा साइड का नहीं करता है, तो इसका सोल्यूशन क्या आएगा, इस पर आप हमें एक वीडियो बना दीजिए। तो उन्हीं लोगों का आधार पर हम ये वीडियो को बना रहे हैं, आप लोग का बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को अच्छे से बताने वाले हैं, अगर आपके पास power brake wali cycle हो जिसमें power brake लगा हुआ है इस तरह का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसका अगर पंजा आपका दोनों ही अगर सही से काम कर रहा तो ठीक है, अगर आपका एक पंजा काम कर रहा दूसरा पंजा नहीं काम कर रहा पावर पंजा, तो इसे ठीक कैसे करना है जो कि सही से आपका दोनों ही वर्क करे और आपका व्हील एकदम फ्री घूमे, जरा सा भी जाम का प्रॉब्लम ना आए। अगर आपका पावर पंजा एक साइड का काम करता है दूसरा साइड का नहीं काम करता है तो इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है और व्हील आपका जाम चलता है और साइकिलिंग करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, परेशानी होता है। तो चलिए आप लोग को बताते हैं कैसे ठीक करना है और किस तरह से होगा। बहुत ही इजी है, आसान है, आप अपने घर में ही कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, हम अच्छे से बताने वाले हैं। और एक चीज़ हम आप लोग को बताना चाहेंगे गाइस, जैसा कि ये साइकिल का भी हम आपको power brake दिखाएं गाइस, तो देखिए एक हमारे पास caliper brake का भी साइकिल है गाइस। इसके रिलेटेड भी बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, जो कि हमें कमेंट किए हैं कि राजू भाई आप हमें बताइए कि caliper brake का जो brake है वो एक साइड में काम करता है, दूसरा साइड नहीं काम करता। सेम प्रॉब्लम है गाइस, जैसा जैसा कि हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो ये जो caliper पंजा आप देख रहे हैं गाइस, ये दोनों ही सही से वर्क कर रहा है आपका, ठीक है गाइस, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा कर रहा है, ये थोड़ा कम कर रहा है। हालांकि caliper पंजा में एक थोड़ा सा आपको कम काम करता है, एक थोड़ा सा आपका ज़्यादा काम करता है, ठीक है, ये दोनों में से एक होता है गाइस, ठीक है। तो इसमें जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हालांकि गाइस देखिए दोनों ही आपको जो हम दिखाते हैं, जैसा कि आप caliper पंजा देख पा रहे हैं गाइस, तो व्हील में टच नहीं कर रहा है। और हम आपको इस साइड का भी दिखाते हैं, तो इस साइड का भी देखिए व्हील में टच नहीं कर रहा है। जब हम brake को प्रेस भी कर रहे हैं तो फिर भी देखिए व्हील में टच नहीं कर रहा है, ठीक है गाइस। लेकिन क्या होता है कि भाई लोग का जो कमेंट आया है इसी चीज़ पर आया है कि हमारा एक जो पंजा है ये आपका व्हील में टच किया हुआ रहता है इस तरह से, जो कि साइकिलिंग करने में, साइकिल चलाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। इसी वीडियो में हम आपको caliper brake का भी ये प्रॉब्लम सोल्यूशन करने के बारे में बताएंगे और किस तरह से होगा, चलिए आप लोग को अच्छे से बताते हैं। आप लोग का ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले गाइस हम आप लोग को caliper brake को कैसे ठीक करना है, अगर एक साइड का पंजा काम करता है दूसरा साइड का नहीं करता है तो उसे ठीक कैसे करना है। उसके बाद हम आप लोग को power brake का बताएंगे कैसे ठीक करना है। सो गाइस सबसे पहले आप लोग को हम बताना चाहेंगे, जैसा कि ये caliper पंजा आप देख पा रहे हैं गाइस, तो दोनों ही देखिए सही से वर्क कर रहा है। हालांकि ये जो caliper पंजा आप देख रहे हैं ये थोड़ा ज़्यादा काम कर रहा है, ये थोड़ा कम काम कर रहा है, ठीक है गाइस। तो अब चलिए हम सबसे पहले ये caliper पंजा को बिगाड़ते हैं, आप लोग को दिखाते हैं, फिर कैसे ठीक करना है आप लोग को बताते हैं। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं हम caliper पंजा को बिगाड़ दिए गाइस। तो देखिए एक ही साइड का जो है गाइस पंजा काम कर रहा है, इस साइड का जरा सा भी काम नहीं कर रहा है। देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अगर आपका साइकिल का caliper पंजा में इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो इसे ठीक कैसे करना है गाइस। लेकिन इससे पहले आप लोग को हम बताना चाहेंगे गाइस, अगर आपका ब्रेक वायर, जैसा कि ये वायर आप देख पा रहे हैं, ये वायर अगर आपका जाम रहेगा तो ये वायर को आपको चेंज कर देना है, ठीक है गाइस, क्योंकि वायर जाम रहने का वजह से भी ये प्रॉब्लम होता है, हालांकि कम होता है, ज़्यादा नहीं होता है। तो वायर को आपको देखना, अगर वायर जाम है तो वायर को आपको सबसे पहले फ्री करना है इस तरह से, ताकि सही से काम करें, ठीक है। वायर चेंज करने के बाद ये प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है, अगर वायर आपका साइकिल का ठीक है ब्रेक वायर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है गाइस। तो चलिए आप लोग को बताते हैं अब ठीक कैसे करना, बहुत ही ईजी है, आसान है। देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं एक साइड का काम कर रहा है, अब चलिए दोनों साइड का सही से काम करेगा। कैसे ठीक करना है आप लोग को बताते हैं। आपको क्या करना है गाइस, इस तरह का एक आपको हैमर लेना है और इस तरह का कोई भी एक आपको जुगाड़ ले लेना है, ठीक है गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं। और जिस तरह से गाइस हम इसे ख़राब किए थे उसी तरह से इसे ठीक करना। देखिए हम इस साइड से जो है इसको मार करके ये किए थे, ख़राब किए थे। अब क्या करना है, यहाँ पर जैसा कि एक लॉकिंग सिस्टम है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको इस तरह से लगाना है जुगाड़ को। लगाने के बाद इस तरह से आपको हथौड़ी प्रेस करना है, इस तरह से हथौड़ी प्रेस करना, ठीक है। हथौड़ी आपको प्रेस कर करके और आपको लीवर को प्रेस करके देखना है। तो देखिए गाइस आपका काम करने चालू कर दिया, लेकिन गाइस ज़्यादा हो गया। तो ये साइड का caliper पंजा देखिए गाइस काम कर रहा सही से और ये साइड का नहीं काम कर रहा, देखिए यानी ज़्यादा हो गया है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है गाइस बता रहे हैं, दस ग्यारह नंबर का आपको स्पैनर ले लेना है और जो अपोजिट साइड वाला आप नट देख रहे हैं गाइस, इसे आपको फुल टाइट देना है ब्रेक का, ठीक है गाइस। तो इसे आपको फुल टाइट दे देना, अगर लूज है तब, ठीक है, अगर लूज नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, जब लूज रहेगा तो इसे आपको फुल टाइट दे देना। तो हमारा जरा सा लूज था गाइस, एकदम माइनर, तो हमें फुल टाइट दे दिए। इसके बाद आपको क्या करना है गाइस, अपोजिट साइड से इस तरह से आपको हथौड़ी मारना है जुगाड़ लेकर के, ठीक है, हल्का एकदम मारना, ज़्यादा नहीं, माइनर। और आपको लीवर को प्रेस करते हुए देखना है, ठीक है गाइस। तो ये देखिए हमारा दोनों ही caliper पंजाब सही से वर्क करने लगा गाइस। तो इस तरह से आपको कर लेना गाइस, जैसा कि हम आपको बताएं, ठीक है गाइस, जिस तरह से बताएं गाइस उसी तरह से आपको करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, फिर प्रॉब्लम नहीं करेगा।
सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं पावर पंजा सही से वर्क कर रहा है गाइस, सही से काम कर रहा है, ठीक है गाइस। लेकिन गाइस देखिए हम इसमें जैसे ही इसका स्प्रिंग को हटा दे रहे हैं गाइस, तो ये देखिए पावर पंजा देखिए गाइस एक साइड का काम कर रहा है, दूसरा साइड का नहीं कर रहा है। तो सारा खेला गाइस पावर पंजा का ये स्प्रिंग में रहता है गाइस। इससे पहले हम आप लोग को एक चीज़ और बताना चाहेंगे गाइस, ये जैसा कि ब्रेक वायर आप देख पा रहे हैं पावर पंजा का, अगर ब्रेक वायर ख़राब रहेगा तो आपको चेंज कर देना है, जरा सा भी जाम नहीं होना चाहिए पावर पंजा का, ठीक है गाइस। तो ब्रेक वायर जाम है तो चेंज कर दे, अगर फ्री है तो कोई दिक्कत नहीं है, रहने दे। इस तरह से अगर आपका पावर पंजा एक साइड का काम कर रहा है, दूसरा साइड का नहीं कर रहा है, और स्प्रिंग अगर आपका सही से इस तरह से लगा हुआ है फिर भी काम नहीं कर रहा गाइस, जैसा कि देख पा रहे इसका काम कर रहा है, अगर आपका सही का नहीं कर रहा है तो इसे ठीक कैसे करना है। पावर पंजा में सबसे पहला काम आपको क्या करना है, साइड में जो स्प्रिंग रहेगा गाइस उसे आप इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है गाइस। अगर इस तरह से नहीं निकलता है तो आपको स्क्रू ड्राइवर का मदद लेना है और इस तरह से आप करेंगे तो बाहर आ जाएगा, ठीक है गाइस। जैसा कि देख पा रहे हैं स्प्रिंग बाहर आ गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे में देखिए एक आपका screw है, ठीक है गाइस। तो ये screw को आपको क्या करना है, इस तरह से आपको जो है टाइट कर देना है, ठीक है गाइस। अपना लिमिट भर आपको टाइट कर देना है, देखना, ठीक है गाइस। देखिए हम फुल टाइट कर दिए, फुल टाइट देने के बाद स्प्रिंग बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया है, तो इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा screw को लूज करेंगे हल्का सा, ठीक है गाइस। इस तरह से हल्का सा लूज किए, उसके बाद स्प्रिंग को क्या करेंगे, इस तरह से हम फंसा देंगे पंजा में, जैसा कि आप देखें हम फंसा दिए हैं। उसके बाद गाइस दूसरा साइड का जो पंजा है उसका भी सेम प्रोसेस हम करेंगे गाइस। तो स्प्रिंग को हम निकाल दिए गाइस और screw हल्का सा लूज है गाइस, तो screw को हम टाइट कर देते हैं फुल टाइट, ठीक है गाइस। screw को हम जो फुल टाइट दे दिए हैं, उसके बाद स्प्रिंग को क्या करेंगे, हम इस तरह से फंसा देंगे। स्प्रिंग को हम फंसा दिए गाइस। अब क्या करना है आप लोग को हम ब्रेक दिखाते हैं। जैसा कि गाइस हम ब्रेक प्रेस कर रहे हैं तो देखिए गाइस आपका राइट साइड वाला काम कर रहा है, लेफ्ट साइड वाला नहीं काम कर रहा, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब इसे ठीक कैसे करना है गाइस। सो गाइस अगर आपका राइट साइड का पंजा काम कर रहा है और लेफ्ट साइड का पंजा नहीं काम कर रहा है तो इसमें आपको क्या करना है गाइस, राइट साइड वाला जो screw है गाइस एडजस्ट screw, इसे आपको लूज करना, ठीक है, हल्का लूज करना है और फिर लीवर को आपको प्रेस करके देखना है, ठीक है। इसमें भी अगर सही से वर्क नहीं कर रहा है तो फिर आपको थोड़ा सा लूज करना है फिर, और फिर आपको लीवर को प्रेस करके देखना है, ठीक है, क्लच लीवर को। तो इस तरह से अगर आप प्रेस करते हैं, अगर आपका दोनों ही वर्क करने लगा सही से तो फिर आपको छोड़ देना है। अगर आपका नहीं वर्क कर रहा है तो फिर आपको जो है screw को थोड़ा सा लूज करना है। तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा लूज करते हुए लीवर को प्रेस करते हुए आपको देखना है, ठीक है गाइस। तो ये देखिए गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा दोनों ही एकदम पावर पंजा सही से काम कर रहा है गाइस, ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए इस तरह से आपको कर लेना गाइस। screw को एडजस्ट कर लेने के बाद ब्रेक पंजा अगर आपका सही से वर्क नहीं कर रहा है गाइस, ये आपका जैसे वर्क कर रहा था ये नहीं कर रहा था, तो इसका वजह से गाइस ये भी वर्क करने लगा, ये भी वर्क करने लगा, लेकिन ये जो वर्किंग है गाइस ये पंजा का ये आपका कम हो गया। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, फिर से स्प्रिंग को इस तरह से निकालना है। इस स्प्रिंग को निकालने के बाद आपको screw को टाइट करना है, ठीक है।
स्प्रिंग इस तरह से आपका लगा हुआ रहेगा और आप screw को टाइट करेंगे तो इसमें आपका क्या होगा कि ये जो आप देख रहे हैं बूस्ट, ठीक है गाइस, जिसमें ये स्प्रिंग फंसा हुआ गाइस ये पंजा के साथ में, तो ये बूस्ट आपका टूट जाएगा, ये फाइबर का होता है। तो डायरेक्टली screw को टाइट ना करें, ठीक है, ये स्प्रिंग को निकालने के बाद ही आपको टाइट करना है, ठीक है। इस तरह से आपको एडजस्ट करके मिला लेना है और आपको देखना है तो दोनों ही पंजा आपका सही से वर्क करने लगेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो थोड़ा सा कम कर रहा है तो हम थोड़ा सा इसे एडजस्ट और कर देते हैं, ठीक है गाइस। तो आप देखिए दोनों ही पंजा एकदम सही से वर्क कर रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसमें गाइज हम आप लोग को एक चीज़ और बताना चाहेंगे, अगर आपका इस साइड का स्प्रिंग से अगर एडजस्ट नहीं हो पा रहा है तो फिर आप दूसरा साइड का स्प्रिंग से एडजस्ट करना है, दूसरा साइड का screw से एडजस्ट करना है, ठीक है। दोनों साइड का मिला करके आपको करना है। जिस तरह से हम इधर वाला आपको बताएंगे गाइस, सेम प्रोसेस इधर वाला भी होगा। इसमें एक और काम आ जाता है गाइस, वो भी चीज़ हम आप लोग को बताते हैं power brake में। जैसा कि गाइस आप देख पा रहे हैं इस साइड का screw देखिए बहुत ज़्यादा एकदम लास्ट है गाइस, यानी लास्ट नहीं के बराबर में अब ये screw टाइट नहीं होगा। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना गाइस, ये जो पंजा का आप स्प्रिंग देख पा रहे हैं गाइस, तो इसका हार्डनेस खत्म हो जाता है, ठीक है। तो ये स्प्रिंग का हार्डनेस को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा गाइस, इस तरह का आपको तोता प्लायर लेना पड़ेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इस तरह से आपको इस जगह में पकड़ना है जहां पर ये बेंड रहेगा, और उसे आपको और थोड़ा सा बेंड करना है इस तरह से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम बेंड किए हैं। उसके बाद इसका जो हार्डनेस है गाइस ये आपका ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, screw को लूज करना है, ठीक है, हल्का सा screw को लूज करना है और स्प्रिंग को इस तरह से आपको पंजा में फंसा देना है, ठीक है गाइस। इस तरह से आपको कर लेना है। तो देखिए गाइस एकदम दोनों ही पंजा सही से अब वर्क करने लगा गाइस, ठीक है। पहले भी कर रहा था लेकिन screw को हम मिला दिए गाइस, एडजस्ट कर दिए तो आपको जगह पर आ गया और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है गाइस। तो इस तरह से आपका दोनों ही पावर पंजा होता है गाइस एडजस्ट। तो इस तरह से आपको एडजस्ट करके सही कर लेना, आसानी से हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, चाहे आपका फ्रंट ब्रेक हो या फिर आपका रियर ब्रेक हो, ठीक है गाइस। power brake में और caliper brake में जैसे हम आप लोग को बताएं उसी तरह से करना, चाहे फ्रंट caliper brake हो या फिर आपका रियर caliper brake हो।
सो गाइस जिस तरह से आप लोग को बताएं उस तरह से कर लेना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, caliper brake हो या फिर आपका power brake हो। अगर उसके बावजूद भी नहीं होता है तो आपका caliper पंजा ख़राब होगा। आप कोई भी cycle mechanic के पास ले जाएं और वहां पर ही बोले कि ऐसा ऐसा बात है, वो आपका ब्रेक को देख करके ठीक कर देंगे जिस तरह से होगा।